मावीत मंदीर के पीछे का द्रिश्य है जहां माला वगेरा प्रशाद वगेरा समय में दिखता है तो हम लोग यहां से माला लेकर मंदीर में इंटर कर रहे हैं यह मुक्य द्वार के बाहर मेट्रों का कराम चल रहा है तो हम लोग पीछे के पीछे से भी एक दर्वाजा बना हुआ है जहां साभी भक्तों का आना जाना है तो अब वहीं अंदर जा रहा है देखे मंदिर में अभी भी बीड़ लगी हुई है रात के साड़े दस बज रहे हैं यह मंदिर पटना जक्षन के पास होने के कारण यहां पर रेक्चिछ लोगों के लिए है कि अगर ट्रेन लेट है तो बहुत सोरे लोग यहां आते बिश्राम भी करते हैं आप देख सकते हैं हम बहुत सारे लोग बैठी हो अपने लगज के साथ यहां ना रेदम मिलता है सॉरी गाइज आपको वह उपर का द्रिश्व नहीं दिखा पाया है इसलिए इसमें बैट करने ही फोक्त लेकिए हम लोग अब मंदिर के अंदर प्रवेश करेंगे प्रवेश सकते हैं कि हम लोग पूजा का क्लिप तो नहीं ले पाएं क्योंकि वहां बहुत बीड़ थी अब इन्य सेकेंड फ्लोर पर आ चुकी हूं यहां भी बहुत सारे देवी देवताओं का मंदिर है मतलब मूर्टी वगएरा है चलिए आपको दिखाते हूं देखिया भगवान श्री राम और उनके अनुज लक्षमन जी हैं जिनें सबरी माता फल बेर खिला रही है यहां स्रीकृष्ण अर्जुन को गीता का ग्याम देते हुए नजर आ रहे हुए यहां जगत जननी माता रानी मा भवानी विराजमान है देखिये यह वही मंदिर है राम मंदिर जो आयोध्या में हमारे माननी प्रदान मंत्री जी ने निर्मान कराया है उसका पहले से ही यहां पर साचा बन के रखा हुआ है आप देख सकते हैं यह आज से नहीं बहुत साल पहले से ही है देखिये यहां पर मा तरानी मा पार्वती मा गौरी अपने आराध्य अपने पती परमिश्वर की अराध्ना मिलीन है सावन के महिने में यहां बहुत सारे भक्तजन रुद्रावेशेक भी करवाते हैं यहांपर इस मंदिर में शाधी व्याभी होता है सब कुछ होता है हर पूजा होती है यहांपर कोई कर्वान चाहे तो यहां हमारी मा देजी ख़ड़े है मेरी बेटी उल्टा उल्टा ही है आउ दिखिए इनसे मिलिए यह है मेरे सबसे छोटे सबसे प्यारे देवर जी देखिए यहां हमारे गन्नु महराज विराजमान है विग्न हर्ता स्रेगनीस यह है पटना जक्षन का नजारा हम लोग अभी बाहर के कॉरिडोर में है जो उपर में आप देख रहे हैं वो थर्ड फ्लोर है तो यहां थर्ड फ्लोर के तो हम नहीं जाता है थे क्योंकि आर्टी का समय हो चला था तो हम लोगों को नीचे आर्टी में सम्मिलित होना था देखिया मेट्रो का काम चल गया मेरी बेटी बैग्रांड म्यूजिक देते हुए सॉरी गाइफ देखिये आर्टी की नगारे की द्मनी सुनाई देरी होगी लेकिन आर्टी सुरू हो चुका है यह राट का शैयन आर्टी है इसके बाद मंदिर का कपाट बंग हो जाता है फिर दूसरे दिक मौने में तादे काल पाता है यह शैया नास्की का यहां आप अपर आप लोगों पुश्य देख रहे हैं और भाट के थे अपर लोगों के के इम दो आपने के समय है यहां पपर दोश गया है आप लोग देख रहे हूंगे अभी भी बहुत सारे